हेलो फ्रेंड्स, मैं deepak sahu, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel cgpsc handwritten notes में। आज हम भारतीय अर्थव्यवस्था के आर्थिक विकास के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि 9 बजे आने वाले जीके फ्राई, 12 बजे आने वाले छत्तीसगढ़ स्पेशल और 3 बजे आने वाले जीएस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज का वीडियो मेंस और प्री दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिए ताकि इकोनॉमिक्स को समझने में आसानी हो। तो शुरू करते हैं वीडियो। टॉपिक है आर्थिक विकास अर्थात इकोनॉमिक डेवलपमेंट। आर्थिक विकास आर्थिक समृद्धि के साथ साथ लोगों के जीवन स्तर में जो गुणात्मक बदलाव आते हैं उसे आर्थिक विकास कहते हैं। किसे कहते हैं? तो जो आर्थिक समृद्धि के साथ साथ लोगों के जीवन स्तर में जो गुणात्मक बदलाव आते हैं उसे आर्थिक विकास कहते हैं। आर्थिक समृद्धि क्या होती है? तो आर्थिक समृद्धि देखेंगे कि जो देश की वास्तविक प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में समय के साथ जो बढ़ोतरी होती है उसे आर्थिक समृद्धि कहते हैं। आर्थिक विकास का मापन है यूएनडीपी द्वारा की जाती है। इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसके मापने के आधार क्या हैं? तो मानव विकास सूचकांक अर्थात ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। आर्थिक विकास का मापन तीन आधार पर किया जाता है: मानव विकास सूचकांक, क्रय शक्ति समता रीति, तीसरा है जीवन की भौतिक गुणवत्ता। इन आधारों पे आर्थिक विकास का मापन किया जाता है। मानव विकास सूचकांक एचडीआई मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी कौन करता है? यूएनडीपी अर्थात संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। प्रारंभ कब हुआ था? 1991 में। इस अवधारणा के जन्मदाता किसे कहते हैं? तो पाकिस्तानी व्यक्ति महबूब उल हक को। इसके सहयोगी कौन थे? अमर्त्य सेन, जो कि भारत के व्यक्ति थे। मानव विकास सूचकांक को मापने के आधार क्या थे हैं? तो है साक्षरता दर, प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा। ये मानव विकास सूचकांक मापने के आधार हैं।
इनमें मान होता है जीरो से एक के मध्य, जिसको तीन श्रेणी में बांटते हैं। पहला मानव निम्न मानव विकास वाला देश, दूसरा होता है मध्य मानव विकास वाला देश और तीसरा होता है उच्च मानव विकास वाला देश। निम्न मानव विकास का मान होता है zero point zero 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 से zero point four double nine अंक तक। ये होता है निम्न मानव विकास वाला देश। मध्य मानव वाला विकास देश में होता है zero point five zero zero से zero point seven nine nine अंक तक और उच्च मानव विकास वाला अंक देश होता है zero point eight zero zero से वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो अंक तक, अर्थात इसका मान जीरो से एक के मध्य होता है। अब देखते हैं मानव विकास सूचकांक 2019 के बारे में। तो इसमें एक सौ नवासी देश शामिल थे, जिसमें प्रथम स्थान मिला है नॉर्वे को, जिसको जीरो से एक के मध्य में zero point nine five four अंक प्राप्त हुए हैं, अर्थात उच्च मानव विकास वाला देश। अंतिम स्थान प्राप्त हुआ है नाइजर को, जिसका मान प्राप्त हुआ है zero point three double seven, अर्थात निम्न मानव विकास वाला देश। भारत का स्थान रहा है एक सौ उनतीसवां, जिनको प्राप्त अंक हुआ है zero point six seven four, अर्थात मध्य मानव विकास वाला देश। अगला है क्रय शक्ति समता रीति, अर्थात triple P, purchasing power parity. ये क्या होता है तो देखते हैं इसका परिभाषा। एक समान वस्तु और सेवाओं के लिए एक देश में जितनी अदा करनी पड़ती है, उतनी ही वस्तु और सेवाओं के लिए दूसरे देश में कितनी अदा करनी होगी, यह जो जानने की विधि है वही है क्रय शक्ति समता रीति, अर्थात परचेसिंग पावर पैरिटी। इसका प्रतिपादन किसने किया था? तो जी आर कैसेल ने। सर्वप्रथम लागू कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। जारी कौन करता है? आईएमएफ। भारत का स्थान क्या है? तो वर्तमान में तीसरा स्थान है। प्रथम स्थान है चीन का और सेकंड स्थान है अमेरिका का। तीसरा है जीवन के गुण भौतिक गुणवत्ता सूचकांक, अर्थात P Q L I, physical quality of life index. सर्वप्रथम लागू कब हुआ था? सत्रह सौ उन्यासी में। प्रस्तुतकर्ता कौन थे? जॉन टिनवर्जन एवं मॉरिस डी मॉरिस। ये कौन थे? प्रस्तुतकर्ता। इसके आधार क्या है मापन के? तो पहला है मौलिक मौलिक साक्षरता, अर्थात बेसिक लिटरेरी। दूसरा है जीवन प्रत्याशा, अर्थात लाइफ एक्सपेक्टेंसी। तीसरा है शिशु मृत्यु दर।
ये रहा जीवन की भौतिक गुणवत्ता के बारे में। अब देखते हैं आर्थिक प्रगति अर्थात इकोनॉमिक प्रोग्रेस के बारे में। आर्थिक प्रगति से आशा है लंबे समय तक चलने वाले सकारात्मक बदलाव को अर्थव्यवस्था में आर्थिक प्रगति अर्थात इकोनॉमिक प्रोग्रेस कहते हैं। ये रहा आर्थिक प्रगति। अगला टॉपिक है आर्थिक समृद्धि अर्थात इकोनॉमिक ग्रोथ। देखते हैं इसको। देश की वास्तविक प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में समय के साथ जो बढ़ोतरी होती है उसे आर्थिक समृद्धि कहते हैं। इस तरह से था आर्थिक विकास के बारे में, प्रमुख मापन के बारे में। कल के वीडियो में इकोनॉमिक्स के अगले टॉपिक पे बात करेंगे। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।